असलाम अलेकों मेरे दोस्तों मैं आपको दुखा रहा हूं मक्की मक्की की फसल यह आप सिटा देख रहे होगे मैं आपको दुखाता हूं यह देखें यह सिटा है जो हम शेहरों में इसे भून कर शेहरों में ले जाकर इसे भून कर लोग बेचते हैं और अपनी रोजी रोटी का सिंसला जारी करते हैं और यहां पर लोगों के पास अपनी होती है इसलिए वो यहीं से तोड़ कर अपने खड़ों में भून लेते हैं और खरिजने के लिए नहीं जाते हैं यहां पर इसकी ड्मांड बहुत कम मैंसे इंस तही वर शेरों में इसकी ड्मांड़ ज्यादा होती है यहां पर 10 रपैका होता है और वहाँ पर पीसर पैका तीसर पैका सटा होता है यह मकी छे महनों की फसल है जो हमारे लिए बहुत फैदे मन्द है यह जो मकी है इसके सिटे जो हैं यह हम बेचते हैं और यह जो पठे हैं इनकों अपनी मज्जों के बैसों के चारे के लिए इस्तमाल करते हैं का भाट बेचता है ये मकी इस दफ़ा नहीं गिरी है पहले गिर जाती थी इस दफ़ा काफी अच्छी है थोड़ा सा भी हुआ कर जुका आता था तो मकी गिर जाती थी अब यह मकी नहीं गिरी यह हमारे लिए बहुत फैदमन्द है मुफीद मन्द है वहरे मन्द इसलिए है कि अगर हमारी मुख्य गिर जाए तो वह कम कम वजन में सिटा कम वजन में हो जाता है और चोटा चोटा और ये गिरी नहीं है इसलिए इसका सिटा माशाला काफी बड़ा है इसलिए इसका वजन ज्यादा होगा और जिस से हमको ज्यादा पैसे मिलेंगे यह लेखे में दोस्तों सामने से नहीं हुई है सामने से बहुत कम हुई है और आग उस दूसरी शैड़ों से जारा हुई है जारा हुई है जारा हुई है यहां से हमको खटाएगा बाकी जंगा से हमको मनाफ आएगा यहां पर इसलिए नहीं हुई कि यहां पर गत्रों का पानी नालों का पानी नालियों का पानी जाता है और इसकी वज़ए यह यह नहीं हुई यह हमारा फ्रेंट कफी खराब हुआ है यह देखे मैंने तोस्तों कि gjic और बाकि सारी ठीक एस्टी निसमा कि यह पर पाणरी एस डिसमाया की वाद मैट जुझ है जो गट्नों का घरों का नालियों नहीं इसमें आता है और इसलिए ये बाकी की फ्रेंट वाला नहीं सा हुआ जहां पर पानी गया है और बाकी सा सारा हो गए मेरे दोस्तों अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी और लाइक सब्क्राइब शेयर और बिल आइकोन को ज़रूर दुआएं ताकि हमारे हाने वाली वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके और कमेंट में ज़रूर बताएं कि हमारी वीडियो आपको कैसी लगी इसके साथ अल्ला हाफीज मैं मिलता हूं नेक्स वीडियो में